हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरे यूटूब चैनल सेगल एजूकेशन में आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा काउंटिप, समिफ, टुडे और परसेंटेज फॉर्मूले के बारे में तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए and शेयर कीजिए, थैंक यू चलिए फ्रेंड वीडियो को शुरू करते हैं देखिए अब यह मेरी Excel की फाइल है इसको मैं open करता हूँ इसमें मैं आपको countif के बारे में बताऊंगा और countif formula कैसे यूज करते हैं इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ तो देखिए जैसे मैंने ये sheet बना रखी है इसमें name है, test number है 1, 2, 3, 4 4 test के number हैं इसमें मैं आपको count if का use करके दिखाता हूँ मैं formula में गया और मैंने लिखा equal to count if और packet start किया और जितने भी number है इन सब को मैंने select किया test 1 से लेके test 4 तक और comma लगाया और comma लगाने के बाद मैं 95 number लिखता हूँ जैसे मैंने 95 लिखा bracket close किया enter मारा तो देखिए आपके सामने आगया 3 कि 95 आपका 3 वार आया है तो ये count करता कि कौन सा number कितनी वार आया है और जैसे मैंने 55 डाला तो देखिए ये भी आपको बता देगा कितनी बार आया है तो ये number को count करके बताएगा ये दो बार आया है तो देखिए आपके सामने 2 आ गया तो formula कैसे लगाना है एक बार मैं आपको और बताएता हूँ इकल टू लगाना है उसके बाद आपको count if लिखना है और count if लगाने के बाद bracket देखना है डो भी आपको number देखना है और bracket close करना है एंटर मारना है जैसे हिके हैं तो आप ऐसे ही आपको हर बार अलग अलग लगाना पड़ेगा क्योंकि इसमें number हमारा चेंज हो रहा है अगर हमें एक ही नंबर देखना होता तो आप copy paste कर सकते थे लेकिन इसमें आपको हर sheet में formula लगाना पड़ेगा जैसे मैं इसमें दोबारा आपको लगा के दिखाता हूं देखिए मैंने formula लगाया select किया कॉमा लगाया आप मुझे इसमें 85 देखना है कितनी बार आया तो मैंने 85 लिखा bracket close किया enter मारा जैसी मैं enter प्रेस करूंगा तो देखिए आपके सामने आ जाएगा 85 3 बार आया है जैसी मैं एक बार आपको और लगा के दिखाता हूं लास्ट वाली रो में लास्ट वाली रो में तो देखिए count if का यूद्धा number को count करना जो number ज्यादा बार आ रहा है वो आपको count करके बताएगा कि वह कितनी बार आया है ठीक है next हम आपको formula बताता हूं है sum if क्या ये count if बता है मैंने अब मैं आपको sum if बताता हूं sum if के लिए मैंने ये देखिए sheet बना लिए इसको मैं थो और ऐसी sheet बनानी है तो आप मेरी आगे आने वाली वीडियो को देखना double color की sheet कैसे बनाते हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा लेकिन अभी फिलाल मैं आपको sum if के बारे में बता रहा हूं मैंने equal to लगा sum if लगा bracket start किया bracket start करने के बाद select किया select करने के बाद कॉमा है कि 95 आपका जतनी बार आया है उसका sum करके लिख देंगे ऐसी मैं आपको एक बार दोबारा लगा करके दिखाता हूं equal to sum if और जो भी word आपको count करना है वो आपको sum करना है जैसे ही आपको sum करना है वही word लिख दो कॉमा लगा करके वही number लिख देना आप और number लिखते ही enter वार होगे वैसे ही वह count करके sum करके आपको दिखा देगा पहले वाला count है यह वाला sum करेगा तो sum if और count if में difference भी आपको समझ में आगया हुगा count वाला count करता है कि number कितनी वार count हो रहे हैं और sum वाला उन number का sum कर देता है जैसे मैं एक बार आपको और लगा कर दिखाता हूँ equal to लिखा मैंने sum if लिखा bracket start किया bracket start करने के बार जो भी number आपको sum करना है उस number को लिख दोगे comma लगा करके bracket close कर दोगे enter मारोगे तो उसका sum करके वह दिखा देगा एक बार मैं आपको all last row में लगा करके दिखाएता हूँ बराबर sum sum if bracket start then select comma 90 करना है तो 90 किया मैंने bracket close किया enter मारा आपके सामने और देखिए result आपके सामने आ गया अगर आपको कोई चीज समझ में नहीं आ है तो आप मुझे comment box में comment करके पूछ सकते हैं मैं आपको next formula बतलाता हूँ today today मतलब आज कौन सा दिन है वो होता है आपका today इसमें आपको कुछ नहीं करना बराबर लगाना today लिखना bracket start करना और close करना जो भी आपका day होगा आज कर वो आ जाएगा आज की date आपकी आजाएगी इस formula के द्वारा एक पर मैं आपको दुबारा लगा के दिखाता हूँ equal to sum इस नहीं लगाना मुझे today लगाना है देखिए इसने रॉंग जैसे आप गलत लगाओगे तो यह आपको बता देगा कि आप गलत कर रहे हो कुछ आपको okay करके backspace मालना है और सही formula लगाना equal to के बार लगाना है टी ओडी एवाई today bracket start and close enter जैसे आप enter प्रेस करेंगे आपके सामने date लिखी हुई आ जाईगी एक बार आपको दुबारा में करके दिखा रहा हूँ जिससे आपको कोई भी confusion ना हो अगर कोई confusion होता है तो आप मुझसे comment करके पूछ सकते हैं अब next आपक percentage के लिए मैं आपको पर्सेंटेज लिखता हूँ equal to इक्वल टू लिखके यह में आरा मार्क ऑप्टेंज जितने भी मार्क आ रहे हैं वो मार्क लखने आपको कितने नमबर आए इन्टू हंड्रेड डिवाइड बाइ टूटल नमबर टूटल नमबर मेरे जो भी होंगे वो टूटल नमबर आ जाएंगे देखिए सेवन्टी नैन परसेंटेज है तो सेवन्टी नैन आगई अब आपको कुछ नहीं करना है इदर प्लस का बटन मन क्यारा उसको ड्रैक करना है और देखिए सबकी परसेंटेज निकल आई तो परसेंटेज का फॉर्मूला कितना आसान है एक बार मैं आपको और दुबारा करके दिखाएता हूं सबसे पहले आपको लिखना है इकल टू एकल टू लगा के जितने नमबर आए उसको सेलेक्ट करना है इंटू अब आप इसको कॉपी करके पेश्ट भी कर सकते हैं और आप चाहें तो कॉपी करके पेश्ट कर सकते हैं आप चाहें तो ड्रेक करके भी निकाल सकते हैं और आप चाहें तो कॉपी करके एंटर मारों के सेलेक्ट करके तो भी आपका फॉर्मूला आ जाएगा तीनों तरीके से आप formula को लगा कर निकाल सकते हैं अगर आपको कुछ भी समझ में ना है तो आप मेरी पिछली वीडियो में देख सकते हैं किस तरीके से किन किन तरीके से हम निकाल कर देख सकते हैं इसमें मैंने आपको sum if बता दिया count if बता दिया percentage बता तोड़े बता दिया चारो फॉर्मॉला बता दिये अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए थैंक यू